धनूरासी वालों का आजिका रासी फल यणी की 6 अगस्त 2020 का रासी फल तो नमस्कार मित्रों आईए आजिके वेडियों की सुरुआत करते हैं और जानते हैं कि आजिके दिन आपके जीबन में क्या-क्या बदलाब होगा लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ 6 अगस्त 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है तृतिया नक्षत्र है सत भिसा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है गुरु बार आज के दिन सुर्य उधे हो रहा है पांच बज के पैंतालीस मिनट में सुर्य अस्त हो रहा है सात बज के सात मिनट में रितू है वर्सा आज का दिन काल है 13 घंटे 22 मिनट 25 सिकेंड का महिना है भादर पद आज के दिन सुभ शमय सुरू होता है 11 बज के 69 मिनट एम से 12 बज के 33 मिनट पी एम तक असुभ काल सुरू होता है 10 बज के 12 मिनट एम से 11 बज के 6 मिनट एम तक दुबारा है तीन बज के 33 मिनट पी एम से 4 बज के 27 मिनट पी एम तक राहु काल सुरू होता है दो बज के 7 मिनट पी एम से 3 बज के 47 मिनट पी एम तक दिसा सूल है दक्छिन दिसा की और तो ये था आज का पंचांग आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का भाग्य साली रंग भाग्य साली अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें और फॉलो करें ताकि आज के दिन आपके शामने में कहीं कोई पड़े सानी कहीं कोई समस्या नहीं हो तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आपके पाड़िवारिक जीबन आपके सामाजिक जीबन के बारे में मित्रों पाड़िवारिक जीबन और सामाजिक जीबन के दृष्टी कोन से आज का दिन आपके लिए सामाननी रहेगा आज के दिन अगर अपने घर पडिवार में आप कोई पडिवर्तन करना चाहते हैं कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन करने से पहले आपको अपने घर वालों से बिचार करना होगा यह आपके आज के दिन के लिए बहुत जयादा आवस्यक है वैसे अगर आपके प्रेम शंबंध की बात करें तो प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जियादा बेहतर और सांदार है आज से पहले किसी भी कारण से अगर आपके प्रेम शंबंध में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई शमस्या था तो आज के दिन अपने प्रेम संबंध को आप मजबूत करने का प्रयास करें क्योंकि इस काम को करने में आज के दिन आपका भाग्य आपका ग्रह आपका शाथ दे आज के दिन अपने कामकाज में अपने काड़े छित्र में अगर आप कोई पडिवर्तन करना चाहते हैं कोई बदलाब करना चाहते हैं तो पडिवर्तन करने से पहले अपने कर्मचाड़ी अपने सहकर्मियों के शाथ आपको वर्तालाब करना होगा और वर्तालाब करने के बा आपके लिए बहुत जियादा बिहतर और सांदार है आज के दिन आपके जीबन में अगर कोई पड़ेसानी कोई शमस्या रहता है तो आप चिंता बिलकुल भी ना करें क्योंकि आज के दिन आपका जीबन साथी आपका शाथ बहुत जियादा देगा और जीबन साथी के सपोर जीवन में कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगी। इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के उपाई के बारे में, मित्रों उपाई बोहत ही जियादा सामाननी है। आज के दिन आप असनां ध्यान करने के बाद सिब लिंग पर जल चड़ाएं। अगर आप ऐसा कर पाते हैं, तो आपका शमय सांदर हो जाएगा, आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है लाल और मैरून, आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है वन यणी की एक, तो यही था, आपके आज के दिन का रासी फल।